नमस्कार किसान भाइयों, Dhama vlogs चैनल में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, बसंतकालीन गन्ना बुआई शुरू हो चुके हैं। बहुत से किसान भाई गन्ना बुआई कर चुके हैं, लेकिन बहुत से किसान भाई अपनी गन्ना बुआई की तैयारी में हैं। लेकिन गन्ना बुआई करते समय अधिकतर किसान भाइयों के सामने एक समस्या आकर खड़ी हो जाती है कि गन्ना बुआई करते समय ऐसे कौन से उर्वरक दिए जाएं जिससे हमारे गन्ने की फसल से हरी भरी और अच्छी पैदावार हमें मिल सके। तो किसान भाइयों, आप भी अपने गन्ने की फसल से हरी भरी और अच्छी पैदावार लेना चाहते हैं तो आपका स्वागत है हमारे Dhama vlogs चैनल में। आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, जिससे आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि गन्ने की फसल में बुआई करते समय ऐसे कौन-कौन से उर्वरक दिए जाएं जिससे हमें गन्ने की फसल से अच्छी और भरपूर पैदावार मिल सके, हमारे गन्ने का अगोला आखिर तक हरा भरा बना रहे, गन्ने की मोटाई और लंबाई हमें अच्छी मिल सके, जिससे हमारे गन्ने की फसल से अच्छी भरपूर पैदावार हमें मिल सके। तो इसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूं अपने एक गन्ना खेत पर, जिसकी मैंने आज बसंतकालीन बुआई की है। और इस गन्ना खेत में बुआई करते समय मैंने कौन-कौन से उर्वरक दिए हैं, चलिए मैं आपको बता देता हूं और दिखा भी देता हूं। तो किसान भाइयों, ये मेरे गन्ने का खेत है, इसकी मैं गन्ना बुआई कर चुका हूं। अब इसमें बात आती है उर्वरक देने की। तो इसके लिए मैंने प्रति एकड़ के हिसाब से तीन बैग सिंगल सुपर फास्फेट के ले लिए है और इसमें मिला लिया है एक बैग यूरिया खाद का, क्योंकि दोस्तों सिंगल सुपर फास्फेट में नाइट्रोजन की मात्रा नहीं होती, इसलिए इसमें आप एक बैग यूरिया खाद का मिला सकते हैं। लेकिन अगर आप इसकी जगह डीएपी डालना चाहते हैं तो डीएपी एक बैग आप प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं और उसमें 25 किलोग्राम नाइट्रोजन यानी कि यूरिया खाद मिला सकते हैं। और इसके अलावा हमने ले लिया है सल्फर, जो कि 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप अपने खेत में डाल सकते हैं। इसको भी हमने मिला लिया है। ये हमारे गन्ने की मोटाई बढ़ाने में काफ़ी मदद करता है। और इसके अलावा दोस्तों हमने ले लिया है फिप्रोनिल यानी कि रिजेंट। आप प्रति एकड़ के हिसाब से 5 किलोग्राम इसे अपने खेत में डाल सकते हैं। यह एक कीटनाशक के तौर पर आपके खेत में काम करती है। अगर आपके खेत में कोई दीमक वगैरह है या कोई सुंडी वगैरह है तो इसको यह खत्म कर देती है। इसके अलावा आपके गन्ने के अगोले पर भी ये आखिर तक हरापन रखती है। तो इस तरीके से आप प्रति एकड़ के हिसाब से 5 किलोग्राम रिजेंट अपने खेत में डाल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमने ले लिया है बहुत ही महत्वपूर्ण उर्वरक, जो कि हमारे गन्ने की बुआई करते समय डालना बेहद जरूरी है। इस उर्वरक में कई सारे ऐसे सूक्ष्म पोषक तत्व हैं, यानी कि zinc, sulphur, boron, magnesium, calcium, iron और कॉपर, जो कि हमारे गन्ने की फसल में गन्ने की लंबाई, मोटाई बढ़ाने के साथ-साथ गन्ने के अगोले पर आखिर तक हरापन रखते हैं। इसलिए ये उर्वरक डालना बेहद जरूरी हो जाता है। यह उर्वरक मार्केट में तीन नामों से जाना जाता है। पहला सागरिका, दूसरा बायोविटा और तीसरा धनजाई। इन तीनों में से आपको केवल एक ही लेना है, जो भी आपको आसानी से उपलब्ध हो उसको आप प्रति एकड़ के हिसाब से पाँच से सात आठ किलोग्राम अपनी फसल में डाल सकते हैं। इसके अलावा हमने ले लिया है पोटास। दोस्तों, आप भी अपनी फसल में पोटास को बुआई करते समय जरूर डालें, क्योंकि पोटास की वजह से जो हमारे गन्ने का तना होता है उसकी मोटाई काफ़ी अच्छी बढ़ जाती है। इसलिए आप प्रति एकड़ के हिसाब से 25 किलोग्राम पोटास डाल सकते हैं। तो इन सब उर्वरकों को एक जगह मिलाने के बाद में गन्ना बुआई करने के बाद में जब आपका गन्ना बुआई अच्छे से हो जाए उसके बाद में इन उर्वरकों को मिलाने के बाद में आप अपनी गन्ने की फसल में डाल सकते हैं। क्योंकि जैसे ही गन्ना बुआई करने के बाद में इन उर्वरकों को मिलाने के बाद में हम अपनी गन्ने की फसल में डालते हैं तो ये सारे उर्वरक हमारे गन्ने के जो टुकड़े हैं या काछियाँ हैं उनके ऊपर पहुंच जाता है। लेकिन थोड़े उर्वरक के दाने देखिए आप देख पा रहे हैं थोड़ा मिट्टी पर जो हमारे खूड है इनके ऊपर भी चले जाते हैं। लेकिन जैसे ही इन उर्वरकों को डालने के बाद में हम अपने खूडों पर या अपने खेत पर पाटा लगाएंगे तो मिट्टी के साथ में कुछ इस तरीके से जो ये हमारी मेड़ पर ऊपर दाने पड़े हैं ये भी हमारे सारे के सारे कुछ इस तरीके से गन्ना टुकड़ों के पास में या काछियों के पास में पहुंच जाएंगे, जिससे दोस्तों जैसे ही हमारी गन्ना काछी से या गन्ना टुकड़ों से जड़ों का विकास होगा, जड़ों का निर्माण होगा, तो उन्हें ये यहाँ पर भरपूर मात्रा में उर्वरक मिलना शुरू हो जाएंगे, जिससे हमारे गन्ने टुकड़े से जो पोवे हैं, जो कल्ले हैं वो निकलेंगे, वो काफ़ी ताकतवर और मोटे निकलेंगे, जिससे हमारे गन्ने की मोटाई शुरू से ही अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। इसलिए आप इन उर्वरकों का प्रयोग करके अपनी गन्ना फसल से अच्छी पैदावार ले सकते हैं।